दोस्तों, आप सभी bihar police कांस्टेबल नई भर्ती की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, तो चलिए बम्पर पदों पर भर्ती के बारे में देख लीजिए। इस बार का जो भर्ती है दोस्तों, bihar police के इतिहास में इतने पदों पर कभी भी भर्ती नहीं हुआ है। पिछली बार का आप भर्ती देखिएगा तो चौरासी सौ पंद्रह पदों पर था और इस बार चार हज़ार एक्स्ट्रा सीट है, तो एक्स्ट्रा सीट है तो अधिक स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। और सबसे खास बात यह है कि दोस्तों कि पहले जो bihar police कांस्टेबल का एग्जाम लिया जाता था तो उस एग्जाम में आप सत्तर क्वेश्चन नहीं बना सकते थे, इतना टफ क्वेश्चन पूछा जाता था। तो अब यहाँ पर पैटर्न सब कुछ बदल गया है, तो कैसे क्या सिलेक्शन होगा, इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप करेंगे, उम्र कितना क्या चाहिए, पूरी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को देने वाले हैं। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख लीजिए, bihar police से संबंधित आपको संपूर्ण जानकारी अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों नई वैकेंसी की। तो bihar police की जब भी भर्ती दी जाती है तो bihar police का पैटर्न देखिएगा तो ये तीन से साढ़े तीन महीने में परीक्षा ले ली जाती है। अभी अगस्त में ही छिहत्तर पदों पर मद्य निषेध सिपाही प्रोविशन कांस्टेबल की भर्ती आई और इसका एग्जाम भी डेट हो गया है, सोलह अक्टूबर 2022 को परीक्षा ली जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि दो महीने में ही परीक्षा लिया जाता है। सी एस बी सी का यही पैटर्न है, जब भी भर्ती दी जाती है तीन साढ़े तीन महीने में परीक्षा ले ली जाती है। और अगर आपका सपना है दोस्तों bihar police कांस्टेबल का एग्जाम निकालना, तो आपको अभी से बेहतर तरीके से तैयारी में लगना पड़ेगा, तभी आप एग्जाम निकाल पाइएगा। तो अब सब कुछ syllabus आसान हो गया है, अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए, लगभग सत्तर क्वेश्चन आप सही बनाइए और आसानी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। साथ ही दोस्तों आप सभी bihar police की तैयारी के लिए अभी क्या है कि टेलीग्राम पर शुरू करवाए हैं। टेलीग्राम पर डेली चार से पाँच इंपॉर्टेंट टॉपिक का नोट्स मिल रहा है, साथ में आप लोगों को टेस्ट भी मिलेगा। तो जाइए आप फटाफट टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर आप लोगों को यहाँ पर आप देखिएगा तो इस तरह से टॉपिक रोज मिल रहा है। आप देखिएगा ये चार तारीख का है, चार तारीख के डेट में छः से सात इंपॉर्टेंट टॉपिक मिला था, इसको आप अच्छे तरीके से कंप्लीट कीजिए। और इसके बाद देखिएगा आज के डेट में, तो आज के डेट में और यहाँ पर आप लोगों को टॉपिक मिलेगा। तो रोज़ आप लोगों को इंपॉर्टेंट टॉपिक को अच्छे तरीके से कंप्लीट करना, और ये वही टॉपिक है जहाँ से फिक्स है कि हर बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा ही जाता है। टेलीग्राम पर Success Planet लिख कर सर्च कीजिए और कमेंट सेक्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, तो वहाँ से डायरेक्ट टेलीग्राम पर जाइए, सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। रोज़ आप लोगों को यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट नोट्स मिलेगा, ये दरोगा, bihar police, बिहार एसएससी सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो फटाफट आप सभी टेलीग्राम से जुड़ जाइए। अब बात करते हैं यहाँ पर नई भर्ती के बारे में। तो नई भर्ती जो है दोस्तों ये बारह हज़ार पदों पर होने जा रही है, लगभग साढ़े बारह हज़ार पदों पर ये भर्ती आएगी, बारह हज़ार प्लस सीट पर भर्ती है। और ये भर्ती कब तक आएगी तो सारा कुछ आप लोगों को बताने वाले हैं। और यहाँ पर यह है कि आप लोगों की ओर से ये कमेंट किया जा रहा था कि bihar police का एक ऐसा बैच शुरू कीजिए जिसको करने के बाद आसानी से bihar police का एग्जाम निकल जाए। तो bihar police 2022 एग्जाम की संपूर्ण तैयारी के लिए एक टारगेट बैच शुरू की है और इस टारगेट बैच का ये नहीं है कि कोई बहुत अधिक है, हज़ार पंद्रह सौ रुपये नहीं है, बहुत ही कम प्राइस पर है, जिससे आप आसानी से इस बैच को परचेज कर सके। तो फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ करके bihar police नई भर्ती 2022 की संपूर्ण तैयारी के लिए आप टारगेट बैच ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आप लोगों को संपूर्ण तैयारी करवाएंगे सभी विषय का। और पिछले तेरह साल का सीएसबीसी की ओर से 2010 से परीक्षा ली जा रही है, तो पिछले 10 साल का जो भी क्वेश्चन है सभी आप लोगों को इसमें प्रीवियस ईयर का मिलेगा। Bihar police constable, forest guard, fireman, forester जितने भी एग्जाम सीएसबीसी के द्वारा ली गई है सभी एग्जाम का क्वेश्चन बैंक इसमें मिल जाएगा। तो यानी संपूर्ण तैयारी करवाएंगे जिससे आपका आसानी से bihar police में रिजल्ट हो जाए। अब यहाँ पर बात करते हैं न्यू syllabus के बारे में। तो न्यू syllabus और क्या कुछ यहाँ पर बदलाव हुआ है इस बार की भर्ती में। तो यहाँ पर यह था कि पिछली बार जो 2020 में भर्ती आई थी तो 14 मार्च और 21 मार्च को एग्जाम लिया गया था। इस एग्जाम में 100 में से पचासी क्वेश्चन ऐसे थे जो आप जनरल कंपटीशन के लिए पढ़ते हैं, बाकी 50 क्वेश्चन में बहुत ही टफ क्वेश्चन पूछा गया था। और साइंस में जो है आईआईटी नीट क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन पूछ दिया गया था। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन थे जो गूगल पर सर्च करने के बावजूद ही नहीं आता था। तो आप देख सकते हैं पहले क्या होता था कि बहुत टफ क्वेश्चन पूछ दिया जाता था और ऊपर से क्वेश्चन सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता था, इस कारण से कट ऑफ हाई चला जाता था। तो bihar police सीएसबीसी की ओर से क्या किया गया कि 2021 में syllabus में ही बदलाव कर दिया गया। तो अब जो भी यहाँ पर bihar police 2021 के बाद भर्ती दिया गया है, अभी मद्य निषेध सिपाही का देखिएगा, फायरमैन का एग्जाम लिया गया 27 मार्च 2022, 27 फरवरी 2022, दोनों एग्जाम में बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें आप अच्छे तरीके से तैयारी किए हैं तो 100 में से आप पचहत्तर प्लस क्वेश्चन आसानी से बना सकते हैं। इस बार bihar police कांस्टेबल में भी सेम ऐसा ही पूछा जाएगा। यहाँ पर कुछ और डाउट रहता है परीक्षा में, तो परीक्षा में टोटल आपसे 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस विषय से कितना क्या रहेगा आगे ये सब चीज़ें भी आप लोगों को बताने वाले हैं। तो टोटल 100 क्वेश्चन मिक्स करके पूछा जाएगा। इसके लिए आपको दो घंटा यानी 120 मिनट का समय दिया जाएगा। एग्जाम ऑफलाइन ओएमआर सीट पर लिया जाएगा। पिछली बार की भर्ती के लिए 12 लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किए थे और इस बार दोस्तों 15 लाख फॉर्म फिलअप होगा। तो आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन हो पाएगा। सीट अधिक है तो यहाँ पर कैंडिडेट भी अधिक हो गए हैं और परीक्षा में निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो इसलिए आपको एग्जाम में सभी 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कोई भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ना है। तो इसलिए इसमें आप पाँच क्वेश्चन अधिक कट ऑफ जाने का यही है कि पचहत्तर क्वेश्चन के लगभग अगर आप सही बना लीजिएगा तो आसानी से आपका रिजल्ट हो जाएगा, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए सभी क्वेश्चन स्टूडेंट अटेम्प्ट करते हैं। सब्जेक्ट की बात करें तो यहाँ पर छः सेक्शन में सब्जेक्ट को डिवाइड किया गया है और यहाँ पर मिक्स करके क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये नहीं है कि हिंदी इंग्लिश का अलग रहेगा, मिक्स करके 100 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें हिंदी इंग्लिश से दो भाषा पेपर है, तो लैंग्वेज पेपर से मिला करके यहाँ पर 18 से 20 क्वेश्चन तक पूछा जाएगा, जिसमें हिंदी से 10 क्वेश्चन तो इंग्लिश से 8, इंग्लिश से अगर 10 तो हिंदी से 8, इस तरह से 18 से 20 क्वेश्चन तक पूछा जाता है। मिनिमम यहाँ से 15 क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा।
गणित की बात करें तो गणित से हर बार 10 क्वेश्चन पूछा जाता है। गणित टेंथ लेवल का ही पूछा जाएगा, जिसमें त्रिकोणमिति, ज्यामिति, क्षेत्रमिति सभी विषय से और अंक गणित जो है प्रतिशत, लाभ हानि, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज सभी टॉपिक से मिलाकर के 10 क्वेश्चन पूछा जाएगा। खास करके आप 10 क्वेश्चन बनाने के लिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा और जो भी पैटर्न है उस अकॉर्डिंग सभी टॉपिक को कंप्लीट कर लेते हैं, आसानी से आप 10 में से 10 बना लीजिएगा। और ये नहीं है कि bihar police के लिए, bihar police में दोस्तों कुछ ऐसे भी टॉपिक है जिससे स्पेशल यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो bihar police के लिए आपको स्पेशली जो भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है अच्छे से कंप्लीट करना है। और इसका अलग से आप लोगों को वीडियो बना कर देंगे गणित में कौन कौन सा टॉपिक आप लोगों को पढ़ना है। तो आप एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, टारगेट बैच ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आप लोगों को संपूर्ण तैयारी करवाएंगे और यूट्यूब पर भी आप लोगों को बहुत सारा वीडियो मिलेगा। कोर्स इसके लिए है, अगर आप कहीं कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके लिए बेहतर है कि टारगेट बैच ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें अभी से आप तैयारी में लग जाइए। सोशल साइंस की बात करें तो इसी तरह से syllabus में लिखा हुआ है, सामाजिक विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक अर्थशास्त्र चार सब्जेक्ट हो गया। साइंस में भौतिकी, रसायन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी हो गया। और यहाँ पर एक और टॉपिक है पर्यावरण पारिस्थितिकी जैव विविधता। इस टॉपिक से चार से पाँच क्वेश्चन तक पूछ दिया जाता है और इसका पीडीएफ कल ही टेलीग्राम पर सेंड किए हैं, तो जाइए फटाफट वहाँ से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको याद कर लीजिए। छठा सेक्शन में यहाँ पर समान ज्ञान समसामयिक मामले है। तो समान ज्ञान में यहाँ पर यहाँ समझिए कि बिहार जीके से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा और इससे तीन से चार क्वेश्चन बिहार से रिलेटेड पूछा जाएगा। करेंट अफेयर से चार से पाँच क्वेश्चन तक पूछा जाएगा। तो इस तरह से सभी विषय से मिक्स करके एक सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। और आप सभी एप्लीकेशन से अगर आप टारगेट बैच नहीं भी ज्वाइन करना चाहते तो भी आप जुड़ जाइए। यहाँ पर आप लोगों को सप्ताह में एक फ्री टेस्ट भी मिल जाएगा और प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन है उसमें से आप लोगों को प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करवा देंगे। और स्टडी मटेरियल एक अलग से सेक्शन है, तो स्टडी मटेरियल में सारा कंटेंट फ्री में ही मिलता है। आप बैच नहीं भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहाँ से आप टेस्ट के रूप में दे सकते हैं। और जो भी वी वी आई क्वेश्चन है ये सब चीज़ें आप लोगों को प्रोवाइड करवाएंगे। तो जाइए फटाफट आप एप्लीकेशन ज्वाइन कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, आप लोग एप्लीकेशन के ज़रूर रेटिंग दे दीजिएगा। जब आप इंस्टॉल कीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से तो उसी समय इस तरह से स्टार का सीन बना हुआ रहेगा, तो पाँच पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। और आप जो भी एप्लीकेशन के बारे में सोचते हैं, आपको success planet application YouTube channel कैसा लगता है आप लिख सकते हैं, अपना रिव्यू दे सकते हैं इस तरह से। और यहाँ पर बात करते हैं अब 2022 वैकेंसी की। तो 2022 की भर्ती का दोस्तों आप लोगों को अब कुछ ही दिन का इंतजार करना है। दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर आप लोगों को नई भर्ती मिल रहा है। और अगर मान लीजिए थोड़ा बहुत देरी होता है, यहाँ पर यह है कि अगर सितंबर में भर्ती नहीं आएगी तो कब आएगी, तो सितंबर में पूरी संभावना है कि महीने के लास्ट तक दुर्गा पूजा में भर्ती आ जाएगी। अगर सितंबर में भर्ती नहीं आती है तो हर हाल में पंद्रह अक्टूबर से पहले दस बारह तारीख तक भर्ती हर हाल में आ जाएगी। आपके पास लगभग एक महीने का भी भर्ती के लिए इंतजार करना पड़ेगा, इससे अधिक इंतजार आप लोगों को नहीं करना पड़ेगा। और एग्जाम फिक्स है दोस्तों कि जनवरी लास्ट में लिया जाएगा, तीन महीने का आप लोगों को समय मिलने वाला है। इसलिए आप लोग अच्छे तरीके से अभी से तैयारी में लग जाइए। और आप लोग यही दिमाग में रखिए कि हर हाल में bihar police निकालना है, चाहे जितना भी तैयारी करना पड़े।
एक सेपरेट वीडियो में आप लोगों को ये भी बताएंगे कि कौन कौन सा बुक पढ़ना है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, सब कुछ आप लोगों को बताने वाले हैं। तो अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो bihar police की संपूर्ण तैयारी, संपूर्ण जानकारी के लिए आप सभी चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। मेरिट लिस्ट की बात करते हैं दोस्तों, तो bihar police में जो मेरिट बनता है, एग्जाम का दो चरण है। पहला चरण होता है एग्जाम, लिखित परीक्षा, जिसके बारे में शुरू में आप लोगों को बताएं। इसमें टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें सत्तर बहत्तर क्वेश्चन आप बना लीजिएगा, आसानी से आपका रिजल्ट हो जाएगा। टारगेट आपको पचहत्तर प्लस का रखना है। दूसरे इसके बाद होता है फिजिकल टेस्ट। तो फिजिकल टेस्ट में मेरिट इसमें जो बनेगा, फिजिकल टेस्ट में मार्क्स के आधार पर, फिजिकल टेस्ट में दौड़, गोला फेंक, ऊंची कूद है, तो ऊंची कूद है। और सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या है कि लिखित परीक्षा निकालना। लिखित परीक्षा निकालिएगा तब तो आप फिजिकल में जा पाइएगा। और फिर फिजिकल के लिए जब आपका एग्जाम अच्छा चला जाएगा उसी समय से आप फिजिकल में लग जाइएगा, फिर आपका आसानी से bihar police का जो सपना है पूरा हो जाएगा। सिलेक्शन प्रक्रिया की बात करें, दो चरण है। पहला लिखित परीक्षा, इसके बाद फिजिकल है। मेरिट फिजिकल में मार्क्स के आधार पर बनता है। syllabus के बारे में आप देख ही लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर एज की। तो एज जो चाहिए दोस्तों, यहाँ पर भर्ती जो आ रही है 2022 में, तो 1 अगस्त 2022 को अगर आपका मिनिमम एज 18 साल कंप्लीट हो गया है तो आप इस फॉर्म को बिल्कुल भर सकते हैं। तो ये हो गया मिनिमम का कंडीशन, 18 साल होना चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास पर यह भर्ती, अगर आप किसी भी विषय से बारहवीं है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं है। बारहवीं जो होना चाहिए एक अगस्त 2022 तक। अगर आपका बारहवीं का रिजल्ट एक अगस्त 2022 तक और एक अगस्त 2022 का अगर आपका मिनिमम एज 18 साल कंप्लीट हो गया है तो इस फॉर्म भरने के लिए आप एलिजिबल है। खास करके नए छात्रों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है कि अभी आप 18-20 साल आपका एज कंप्लीट हुआ है और तैयारी अच्छे तरीके से कीजिएगा, तुरंत आपको जॉब मिल जाएगा। और ये सरकारी नौकरी है, परमानेंट जॉब है, पुलिस वर्दी वाला आपको जॉब मिलेगा, तो इसलिए आप लोग बेहतर तरीके से तैयारी में लग जाइए। और एप्लीकेशन के बारे में आप लोगों को बता ही दिए सारा कुछ कि टारगेट बैच आपको ज्वाइन कर लेना है, जो नए छात्र है खास करके, तो आप लोगों को संपूर्ण तैयारी करवाएंगे, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाला है, जिससे आपका आसानी से bihar police एग्जाम निकल जाए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, भी क्वेश्चन, और अगर आप एप्लीकेशन से जुड़िएगा तो ये सब चीज़ें आप लोगों को फ्री में मिल जाएगा। तो जाइए फटाफट आप एप्लीकेशन इंस्टॉल करके लॉगिन करके सारा कुछ कंटेंट वहाँ से देख लीजिए। अब बात करते हैं यहाँ पर बैच के बारे में, तो आपको सब कुछ समझ में आ ही गया, भर्ती के बारे में यहाँ पर देख ही लिए। और height की कहाँ तक, तो height के लिए जो कंडीशन है, अगर आप पुरुष अभ्यर्थी है तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए। एस सी एस टी के लिए पुरुष, एस सी एस टी के लिए जो है 160 सेंटीमीटर का कंडीशन है पुरुष में। और सभी कैटेगरी में महिलाओं का height जो है 155 सेंटीमीटर है। ये हो गया महिलाओं के लिए सभी कैटेगरी में। तो यहाँ से height के बारे में भी आपको सारा कुछ क्लियर हो गया। और फॉर्म को कौन-कौन भरेंगे, तो यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए दो कंडीशन है। पहला तो बारहवीं होना चाहिए और मिनिमम एज 18 साल होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको टारगेट बैच के बारे में सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया कि अगर आप संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन से जुड़ करके टारगेट बैच ज्वाइन कर लीजिए।
और टेलीग्राम से जरूर दोस्तों आप जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर आप Success Planet लिखकर सर्च कीजिए, यहाँ पर देखिएगा तो डेली यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक मिल रहा है और ये ऐसे टॉपिक है जहाँ से फिक्स है कि एक से दो क्वेश्चन रहेगा। जैसे पर्यावरण पारिस्थितिकी देखिएगा तो bihar police एग्जाम में चार से पाँच क्वेश्चन तक पूछा जाता है और इसका वीडियो भी यूट्यूब पर उपलब्ध है, तो आप वीडियो भी देख लीजिएगा अच्छे से। प्रदूषण ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो आपको जरूर ये सब टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट करना है। मानव शरीर में यहाँ पर देखिएगा बायोलॉजी से रिलेटेड है, तो इसमें दो तीन क्वेश्चन यहाँ से ही पूछ दिया जाता है। पुरस्कार सम्मान ये सब से हर साल पूछा जाता है, तो यहाँ पर चार से पाँच इंपॉर्टेंट टॉपिक डेली मिलेगा टेलीग्राम पर। तो फटाफट टेलीग्राम से जुड़ जाइए, एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। और नई भर्ती की दोस्तों आप लोगों को अब बहुत इंतजार नहीं करना है। दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर आप लोगों को खुशखबरी मिलने वाला है और bihar police के इतिहास में इतने पदों पर कभी भी भर्ती नहीं हुआ है, तो बारह हज़ार प्लस पदों पर भर्ती आ रही है। आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन हो पाएगा। खास करके जो नए छात्र है तो जी जान लगाकर आपको तैयारी में लग जाना है। अब पिछली बार अगर आप देखिएगा पिछली बार का भर्ती तो मात्र आठ हज़ार पदों पर भर्ती आई थी चौरासी सौ पंद्रह पर। इस बार चार हज़ार एक्स्ट्रा सीट है, साठ हज़ार कैंडिडेट का रिजल्ट आएगा। syllabus सब कुछ में बदलाव हो गया है। और यहाँ पर सबसे खास बात यह है कि bihar police की ओर से जो अब परीक्षा ली जा रही है तो इसमें क्वेश्चन पेपर आंसर की सोशल मीडिया पर वायरल नहीं होता है। आप हाल फिलहाल पिछला एग्जाम का उदाहरण देख सकते हैं, मद्य निषेध सिपाही फायरमैन का, इसमें सोशल मीडिया पर क्वेश्चन पेपर आंसर की कुछ भी वायरल नहीं हुआ, यानी पढ़ने वाले कैंडिडेट का ही सिलेक्शन हो रहा है। इसलिए आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी में लग जाइए। तो यहाँ से आपको सारा कुछ भर्ती के बारे में समझ में आ गया, नया syllabus क्या है, नया पैटर्न क्या है, इस बार कैसे क्या मेरिट बनेगा। और दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए, आप यूट्यूब पर अभी से तैयारी करना चाहते हैं या जब भर्ती आएगी तब। अगर आप लोगों का कमेंट अधिक रहता है तो अभी से यूट्यूब पर सारा कुछ आप लोगों को तैयारी शुरू करा देंगे। प्रैक्टिस सेट जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इंपॉर्टेंट टॉपिक से संबंधित वीडियो सारा कुछ आप लोगों को मिलने लगेगा। तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप अगर चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।